हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो पे। दोस्तों, हमारे पिछले वीडियो जितने भी aeps से रिलेटेड मैंने बनाया था उस पर काफ़ी एक डिबेट चलता है कि ये aeps पोर्टल बेहतर है, ये aeps पोर्टल बेहतर है, इसमें ट्रांजैक्शन नहीं फंसता है, इसमें ट्रांजैक्शन फंसता है। आए दिन ये दोस्तों कमेंट मुझे देखने को मिलता है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पे एक पर्टिकुलर आपको वीडियो बना के दे दिया जाए, आपको इसके बारे में बताया जाए कि क्या सिस्टम है, क्या प्रोसेस है, क्या इसका तरीका है, वो सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, जितने भी aeps पोर्टल हैं, चाहे वो फिनो पेमेंट बैंक का हो, Paynearby का हो, Spice Money का हो, पेवर्ड का हो, चाहे जितनी भी कंपनीज के हो, जितने भी आप कंपनी का पोर्टल यूज करते हैं, हर एक पोर्टल में ट्रांस ट्रांजैक्शन फंसने के चांसेस होते हैं। हर एक पोर्टल में ट्रांजैक्शन फंसता है। मतलब कि दोस्तों, जो भी आप एटीएम से, मिनी एटीएम, जैसे आप मिनी एटीएम यूज करते हो या आप बायोमेट्रिक से पैसे विड्रॉ करते हो, हर एक ट्रांजैक्शन करने पे आपके जो ट्रांजैक्शन है वो फंसते हैं और जितने भी पोर्टल हैं सभी पोर्टल में ट्रांजैक्शन फंसते हैं। तो दोस्तों, आप इस चीज को अच्छे तरीके से समझ लें कि कोई ऐसा पोर्टल नहीं है जिस पोर्टल में ट्रांजैक्शन न फंसते हो, क्योंकि दोस्तों जब भी एनपीसीआई का सर्वर डाउन रहेगा 100% आपका जो ट्रांजैक्शन है वो फंसेगा। अब आपके मन में एक ये भी सवाल आता है कि अभी मैंने फिनो से किया और पेनियर से फिनो से किया, फिनो से विड्रॉ हो गया, पेनियर से किया तो पेनियर से फंस गया। दोस्तों क्या होता है कि एनपीसीआई का जो सर्वर होता है वो अभी आपने जो ट्रांजैक्शन किया फिनो से किया, उस समय वो सर्वर बेहतर था, अभी आपने Paynearby से किया, हो सकता है उसका सर्वर डाउन हो गया हो, वो ट्रांजैक्शन फंस गया। तो दोस्तों इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि ट्रांजैक्शन फंस गया। आपको करना क्या है कि आपको अपने ग्राहकों को मोटिवेट करना है और सबसे पहली बात कि आप अपने रिटेल शॉप में जो भी आपकी बैंकिंग की दुकान है, आप उसमें जरूर एक बैनर पोस्टर लगा दें कि जो आप पैसे विड्रॉ कर रहे हैं, ये ग्राहकों के लिए है कि जो आप पैसे विड्रॉ कर रहे हैं, अगर ट्रांजैक्शन फंस जाता है, अगर आपके खाते से पैसे कट जाते हैं, अगर हमारे वॉलेट में पैसा नहीं आता है तो उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी, वो पैसे आपके बहत्तर घंटे के अंदर आपके अकाउंट में रिफंड हो जाएंगे। दोस्तों बहत्तर घंटे में अगर रिफंड नहीं होता है तो बहुत लोगों का ऐसा भी होता है कि इनको एक सप्ताह लग जाते हैं, मतलब एक सप्ताह तक वेट करने पड़ जाते हैं, एक सप्ताह में उनके खाते में पैसे रिटर्न आते हैं। तो दोस्तों एक चीज आपको ये बिल्कुल अच्छे से समझ लेना है कि जो भी आप पोर्टल यूज करते हैं, हर एक पोर्टल में ट्रांजैक्शन फंस फंस सकता है और उसका सिस्टम यही है कि आप अपने ही कंपनी में एक कस्टमर केयर में कंप्लेन लॉक कर देंगे। आपको एक चीज का बिल्कुल ध्यान रखना है कि जब भी ऐसा किसी ग्राहक का पैसा विड्रॉ करते हैं, अगर टाइम आउट हो जाता है या ट्रांजैक्शन किसी भी कारणवश फेल्ड होता है तो आपको उसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। दोस्तों उस स्क्रीनशॉट में आपको एक ट्रांजैक्शन आईडी नंबर होता है, वही ट्रांजैक्शन आईडी आपके कस्टमर केयर वाला आपसे पूछेगा और आपको वो ट्रांजैक्शन आईडी नंबर दे देना है। दोस्तों कस्टमर केयर वाला करता क्या है कि जब भी आप कंप्लेन करते हैं तो जिस भी बैंक से आपने पैसे विड्रॉ किए हैं उस बैंक में तुरंत उस ट्रांजैक्शन आईडी के नंबर से एक कंप्लेन वो कस्टमर केयर वाला खुद ही कर देता है।
तो क्या होता है कि एक सप्ताह के अंदर, वैसे तो 24 से बहत्तर घंटे के अंदर खाते में पैसे रिफंड हो जाते हैं, बट बहुत सारे ऐसे बैंक हैं या बहुत बार ऐसा हो जाता है कि बहत्तर घंटे के अंदर पैसे रिफंड नहीं होते हैं, उनके पैसे आने में सात दिन का भी समय लग जाता है। और दोस्तों बहुत सारे ऐसे केस में ऐसे भी आए हैं जिसमें एक एक महीने तक का भी समय लग गया। तो इसमें आपको घबराने और परेशान होने की कोई बात नहीं है। अगर आप किसी भी कंपनी का पोर्टल यूज करते हो ये प्रॉब्लम आपके साथ हो सकती है। आपको सिंपली यही काम करना है, या तो आप अपने कंपनी के पोर्टल, जो आप जिस भी कंपनी का पोर्टल यूज करते हैं, आप अपने कंपनी में एक बार कंप्लेन लॉक करें। अदरवाइज दोस्तों अगर आप अपने कंपनी में कंप्लेन लॉक नहीं कर रहे हैं तो जो भी कस्टमर है आप उनसे बोले अपने कस्टमर से कि वो अपने बैंक में एक कंप्लेन लॉक कर दे कि आपने उसने इस डेट में पैसे विड्रॉ किया आधार कार्ड से और ट्रांजैक्शन फेल्ड हो गया है, जो aeps संचालक है उसके खाते में पैसे नहीं गया है और मेरे खाते से पैसे कट गया है, तो उसका बैंक जो है एक कंप्लेन नोट कर लेगा। और दोस्तों ये जो पैसा होता है ये एक बीच में फंसा होता है जिसको हम क्यू क्यू बोलते हैं। जैसे बैंक में अगर आप जाएंगे तो बैंक वाला ही बताता है कि ये क्यू में पैसा फंसा होता है, मतलब कि वो पैसा ना ही आपके पास होता है ना ही उस बैंक वाले के पास होता है, एक बीच में वो होता है जो जगह है वहां पे वो पैसा फंस जाता है। तो कंप्लेन इन दोनों जगह में कहीं भी अगर आप कर देते हैं, या तो आप जिस भी कंपनी का पोर्टल यूज कर रहे हो यहां कंप्लेन करें, या तो आप कस्टमर के बैंक खाते में कंप्लेन कर दें, बैंक में कंप्लेन कर दें, वो जिस भी बैंक का ग्राहक है उसके कस्टमर केयर पे कंप्लेन कर दें, तो वो पैसा जो है वो आपको बहत्तर घंटे के अंदर या सात दिन के अंदर उसके आपके ग्राहक के खाते में पैसे में आपके ग्राहक के खाते में पैसे रिफंड हो जाते हैं। दोस्तों एक चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है, जो पैसा है वो कभी भी आपके वॉलेट में नहीं आता है। अगर कोई भी ग्राहक बोलता है कि पैसा कट गया है ये आपके में चला जाएगा, आप हमें पैसा दे दीजिए, तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर ऐसा आप करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको नुकसान होगा, वो पैसा आपके वॉलेट में कभी नहीं आएगा, वो पैसा हमेशा जो है वो ग्राहक के खाते में ही रिफंड होता है। तो दोस्तों अगर आप किसी भी कंपनी के aeps संचालक है, किसी भी कंपनी का आप aeps पोर्टल यूज करते हैं, तो दोस्तों आपको एक चीज को समझ लेना बहुत ही जरूरी है कि ट्रांजैक्शन फंसता है और हंड्रेड परसेंट फंसता है। अगर आप ये सोचते हैं कि कोई कोई भी ऐसा पोर्टल मिल जाए जिसमें ट्रांजैक्शन नहीं फंसता है, तो दोस्तों अभी तक कोई ऐसा पोर्टल नहीं है जिसमें ट्रांजैक्शन न फंसता हो। अगर आप ट्रांजैक्शन फंसने का डर को लेकर बहुत परेशान हैं तो आप अपने दिमाग से ये डर निकाल दीजिए और बिल्कुल आप टेंशन फ्री होकर ये काम करिए। ग्राहक, किसी भी ग्राहक का पैसा फंसता है उनको आप बोलिए कि सर आप सात दिन तक वेट करिए, आपके खाते में पैसे आ जाएगा, नहीं आए तो आप हमें पासबुक प्रिंट आउट करके हमें दिखा दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि आप लोग अपने ही कंपनी के पोर्टल में कंप्लेन करिए, कस्टमर केयर में कंप्लेन करिए। अगर पोर्टल में आपके टिकट बनाने का मतलब कि डायरेक्ट पोर्टल में ही कंप्लेन करने का ऑप्शन आता है तो आप वहां भी कंप्लेन कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट वो प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा और ग्राहक के खाते में पैसे रिफंड आ जाएंगे।
दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं आएगी और आपको बिल्कुल टेंशन फ्री होकर काम करना है। तो दोस्तों आई होप आपको ये हमारी जानकारी काफी पसंद आई होगी। अगर जानकारी हमारी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, ऐसे ही aeps से रिलेटेड मैं वीडियो बनाते रहता हूं। दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।